एलो फ्रेंड्स मोसम है साफ साफ और साफ साफ मोसम में साफ साफ काम जी ये देखी लाल बादशाह लगा रहे हैं कल के होनहार लाल लाल बादशाहा प्लांट है जी हेज बनाएंगे इसकी स्कूल में देखिए इसे डुरंडा भी कह सकते हैं आप रैड कलर का डुरंडा है ब बहुत सुंदर और बिना किसी जाला केरिंग के अराम से चलता है दोस्तों ये देखिए इससे पहले हमने लगाई थी ग्रीन हेज अपने स्कूल में आप लगाएंगे रैड कलर की हेज लाल बादशा लाल सा रैड डुरंडा देखिए कितनी खुबसूरत सी लीवजेंस की बह नहीं होती है कैसे कैसे पौदे लगते हैं कैसे कटिंग लगती है उनके साथ में कनुभा जूड़ेगा हम आए बिलकुल ऐसी हां थोड़ा पास पास लगाओ बच्चों और लाइन से कोई लाइन से करते हैं तो अच्छा लगता है तक ano dough यह बच्चों ने कर दी है शुरूआत लाल बादशा को लगाने की कैसे लगता बच्चों आप लोगों को पोदर लगा ना अच्छा लगता है चलिए आज का हमारे यह चोटा सा काम था या कटिंग मिल गई थी तो हम ने का चलिए अपने स्कुल के लिए लेते चलते दोस्तों इसे आप चाहे तो यह लगाते जाओ चाहे तो आप इसे गाडन में भी लगा सकते हैं इस तरह से लगिवी हेज बहुत ही सुन्द लगती आप कुछ लाल लगाईए कुछ हरी लगाईए यह लगा दीजे कमले में हैंगिंग बास्केट के लिए भी बहुत इच्छा प्लांट है देखिए चोटे हाथों से जब पौदे लगते ना तो बहुत अब भी कितनी मेहनत करते हैं जी इन्हें कोई जिजक नहीं होती बस परिश्रम इनके नस नस में बसा है इसलिए यह आराम से जी इस तरह का परिश्रम करने के लिए तयार रहते हैं हर दम आद बाच्चों ने सीखा आज लाल बाच्चा बड़े हैं बड़े खुश हो रहे हैं कि उन्होंने एक नए पौदे से मुलाकात की और मैं भी लाल बाच्चा बाच्चों से कुछ आवात है दोस्तों बच्चे इस तरह से इंजॉय करते हैं और देखो यह जड़ वाली अगर चीज मिल देगा तो बस कहने क्या डायरेक्ट होगेगी और बाद में बस आपका टिंग करेंगे और इनको उपते बे देखेंगे इंजॉय करेंगे दोस्तों बच्चों को पहले खुद करके दिखाना पड़ता है तब बच्चे आटोमेटिक ले बुची लेने रखते हैं लाओ और लाओ बच्चों पर लाओ परवाँ अजय को अजया को फ्राइब जाटा और पासां